Hello everyone, I am Rachna Dixit and welcome to R S group of schools. आज हम कक्षा नौ के संस्कृत खंड के प्रथम पाठ वंदना का अध्ययन करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तेजो असि तेजो मयि धेहि, वीर्यमसि वीर्यम मयि धेहि, बलमसि बलम मयि धेहि, ओजो असि ओजो मयि धेहि। हे ईश्वर, तेजो असि का मतलब होता है तुम तेज स्वरूप हो, मई का मतलब होता है मुझमें और ध्येय का अर्थ है धारण करना। तो हे ईश्वर, तुम तेज स्वरूप हो अर्थात तुम प्रकाश स्वरूप हो, मुझमें भी प्रकाश धारण कराओ। वीर्यमसि, वीर्यमस मतलब वीर्यम मतलब पराक्रम, तो तुम पराक्रम स्वरूप हो, मुझमें भी पराक्रम धारण कराओ। बलमसी बलम मय धेहि, बलम का मतलब क्या होता है? बलमसी तुम बल स्वरूप हो, तुम बलशाली हो, मुझमें भी बल धारण कराओ। ओजो असि, ओजो, ओजो का मतलब होता है, ओज का मतलब शक्ति, तुम ओजस्वी हो, मुझमें भी सामर्थ्य धारण कराओ। तो हे ईश्वर, तुम तेज स्वरूप हो, मुझमें भी कांति धारण करवाओ या तेज धारण कराओ। तुम पराक्रम स्वरूप हो, मुझमें भी पराक्रम धारण कराओ। तुम बलशाली हो, मुझमें भी बल धारण कराओ। और तुम ओजस्वी हो, मुझमें भी सामर्थ्य धारण कराओ। अगला है असतो मा सदगमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मामृतम गमय। अर्थात असतो, असतो का मतलब होता है बुराई से और सद मतलब भलाई से, गमय मतलब ले चलो। तो हे ईश्वर, तुम मुझे बुराई से भलाई की ओर ले चलो। हे ईश्वर, तुम मुझे बुराई से भलाई की ओर ले चलो। तमसो मा ज्योतिर्गमय, तुम मुझे अंधकार, अंधकार क्या है? तमस मतलब क्या होता है? तमसा, तमसा मतलब अंधकार, और ज्योतिर्गमय का मतलब होता है प्रकाश की ओर। तो तुम मुझे अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। मृत्योर्मामृतम गमय, और तुम मुझे मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। मृत्यु से मृत्यु से अमर अमर, अमरता की ओर ले चलो। तो हे ईश्वर, तुम मुझे बुराई से भलाई की ओर ले चलो। तुम मुझे अंधकार यानी अज्ञान से ज्ञान की ओर ले चलो और तुम मुझे मृत्यु से अमृत या अमरता की ओर ले चलो। अगला है, यतो यता समीहसे ततो नो अभयम कुरु शन्नः कुरु प्रजो प्रजाभ्यो अभयम न पशुभ्यः। अर्थात यतो यतः मतलब जिस जिस से समीह से चाहते हो, जिस जिस से चाहते हो, ततो नो अभयम कुरु, उससे मुझे निर्भय करो। हे ईश्वर, तुम जिस जिस से चाहते हो उससे मुझे निर्भय करो। शन्नः कुरु प्रजा प्रजाभ्यो, सन्नः मतलब कल्याण करना, और पशुभ्यः, पशुभ्यः मतलब पशुओं का। तो हे ईश्वर, तुम जिस जिस से चाहते हो उस उससे मुझे निर्भय कर दो। शन्नः कुरु प्रजाभ्यः, सन्नः मतलब हमारी प्रजा, प्रजा का कल्याण, कुरु मतलब करो। अभयम न पशुभ्यः, और हमारे पशुओं को भी को निर्भय कर दो। अगला है, नमो ब्रह्मणे त्वमेव प्रत्यक्षम ब्रह्मासि। नमो ब्रह्मणे मतलब ब्रह्म तुम्हें नमस्कार है या ब्रह्म के लिए नमस्कार है, और त्वमेव प्रत्यक्षम ब्रह्मासि, और तुम ही प्रत्यक्ष ईश्वर हो या तुम ही ब्रह्म हो। मैं तुमको ही प्रत्यक्ष ब्रह्म कहूँगा। त्वमेव प्रत्यक्षम ब्रह्म वदिष्यामि, मैं तुमको ही प्रत्यक्ष ब्रह्म कहूँगा, मानूंगा, बोलूँगा। ऋतुम वदिष्यामि, ऋतुम का मतलब होता है वास्तविक सच्चाई। वदिष्यामि सत्यम वदिष्यामि, मैं वास्तविक सच बोलूँगा, और सत्यम वदिष्यामि, और मैं सत्य ही कहूँगा। तन्माम वतु तद वक्तारम वतु, वह मेरी रक्षा करें और वक्ता, वक्ता मतलब बोलने वाला, वह मेरी रक्षा करें और वक्ता की रक्षा करें। अवतु माम, मेरी रक्षा करें, अवतु वक्तारम, अवतु की, अवतु मतलब क्या होता है? रक्षा करें। वो माम मतलब मेरी रक्षा करें और वक्ता की भी रक्षा करें। अगला है, सत्यव्रतम सत्यपरम त्रिसत्यम। सत्यव्रतम अर्थात सत्य का व्रत धारण करने वाले और सत्यपरम सत्य के मार्ग पर तत्पर रहने वाले, त्रिसत्यम यानी त्रिकाल, जो जिनको तीनों लोकों का ज्ञान हो, तीनों त्रिसत्यम, तीनों तरह से सत्यों से भूत, वर्तमान और भविष्य, तीनों रूप में उसको हम क्या कहेंगे, कह रहे हैं त्रिसत्यम, त्रिकाल। सत्यव्रतम सत्यपरम त्रिसत्यम, आप सत्य का व्रत धारण करने वाले हो हे ईश्वर, आप सत्य का व्रत धारण करने वाले हो और सत्य में तत्पर रहने वाले हो और क्या हो, त्रिकाल सत्य हो। सत्यस्य योनि, योनि का मतलब होता है योनिम, योनिम का यहाँ पर क्या मतलब है, उत्पत्ति स्थान, योनि उत्पत्ति स्थान। तो सत्यस्य योनि निहितम च सत्य, और सत्य को उत्पन्न करने वाले और सत्य में ही स्थित रहने वाले, सत्य को उत्पन्न करने वाले और निहितम च सत्य और सत्य में रहने वाले। सत्यस्य सत्यम ऋतु सत्य नेत्रम, सत्य के भी सत्य और सत्य के प्रवर्तक हो आप, यानी आप सत्य के भी सत्य हो और सत्य के जन्मदाता या प्रवर्तक भी आप ही हो। सत्यात्मकम त्वाम शरणम प्रपन्नः, तो हे ईश्वर हम आपकी शरण को प्राप्त हुए हैं। प्रपन्नः मतलब प्राप्त हुए हैं और शरण, शरणम मतलब शरण को, आपकी शरण को हम प्राप्त हुए हैं। Thank you.